हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस ऑल इन वन चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे सभी सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़, पेंशनर्स और सभी जो है सैन्य कर्मियों के लिए जो इम्पोर्टेंट अपडेट्स हैं। बेसिकली जो ये अपडेट्स हैं वो जो ई सी एच एस की जो फैसिलिटीज़ है उसमें जो अपग्रेडेशन है, सी जी एच एस में जो भी अपडेट्स आए हैं उसके बारे में। इसके अलावा दोस्तों पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स से रिलेटेड जो इम्पोर्टेंट अपडेट्स हैं और 7thpay commission से रिलेटेड दोस्तों जो अपडेट्स आ रहे हैं उसके बारे में बात करेंगे। और इसके अलावा जो आर्मी में जो एलटीसी का रूल्स है उसके क्लेम करने का जो प्रोसेस है उसमें क्या-क्या चेंजेस हुए हैं उन सब के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं इन सभी इंपॉर्टेंट अपडेट्स के बारे में। अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे आने वाली हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे, और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। दोस्तों एक एक करके हम जो है पॉइंट वाइज पॉइंट बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं सी जी एच एस की। तो सी जी एच एस में जो है <clears throat> अभी जो है गवर्नमेंट ने डिसाइड किया है कि सभी नए शहरों में जहाँ जहाँ पे सी जी एच एस की फैसिलिटीज़ नहीं है वहाँ वहाँ पे सी जी एच एस के जो है सेंटर खोले जा रहे हैं और वो सारे की सारी फैसिलिटीज़ जो है वहाँ पे प्रोवाइड की जाएगी। इसकी उन उन सिटीज़ पे जो जो लोग अभी भी आ, जो फिक्स्ड मेडिकल अलाउंस की फैसिलिटी ले रहे हैं उनको जो है उसको रोकना पड़ेगा। Then only they can get this C G H S facilities. और इसके अलावा दोस्तों सी जी एच एस का जो एम्प्लॉयज़ जिनको कि सी जी एच एस की फैसिलिटी मिल रही है उसमें भी इंक्रीज़ किया गया है। एम टी एन एल और बी एस एन एल दो जो ऑर्गेनाइजेशन है उनको भी इसमें इंक्लूड किया गया है। तो जो लोग भी पेंशनर्स और retired people M T N L और बी एस एन एल से हैं वो लोग भी जो है सी जी एच एस की फैसिलिटीज़ ले सकते हैं। अगला अपडेट दोस्तों ई सी एच एस के लिए है। ई सी एच एस में अभी भी जो 64 के बी कार्ड है उसको जो है उसके मिलने में अभी देरी हो रही है और कई लोग भी अभी भी वेट कर रहे हैं। उसके पीछे रीज़न ये है कि उसकी जो <clears throat> चेकिंग होती है कि जो कार्ड जो है ऑथेंटिक है कि नहीं है उसमें थोड़ा टाइम लग रहा है। बट यस कंपनी जो मैं जिसको कि मैन्युफैक्चरिंग करने के लिए कार्ड्स दिए थे उन्होंने सारे कार्ड्स बना दिए हैं। तो आने वाले टाइम में जो ई सी एच एस के 64 के बी कार्ड हैं वो आपको जो है जल्द ही मिलना शुरू होंगे। नेक्स्ट दोस्तों आर्मी में जो एल टी सी के रूल में चेंज हुआ है मैं आपको उसका ऑफिस ऑर्डर दिखा देता हूँ कि एल टी सी में क्या चेंज हुआ है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कि चेंज ऑफ होम टाउन और इसमें देखिए आपकी while availing LTC army of तो इसमें साफ साफ लिखा गया है कि जो चेंज ऑफ होम टाउन अगर आप किसी भी एलटीसी के लिए अप्लाई करते हैं तो वहाँ पे जो है जो आपने एक बार अपना होम टाउन बता रख दिया है वो ही आपका होम टाउन रहेगा, उसको आप जो है चेंज नहीं कर सकते हैं। और उसी वो जो आपका होम टाउन जो आपने डिसाइड किया है उसी के बेस पे आप एलटीसी क्लेम करेंगे। ये नहीं कि जिस टाइम पे आपने जो एलटीसी के लिए अपना होम टाउन भरा था उसके बाद से आप उसको चेंज कर रहे हैं तो वो माना नहीं जाएगा। नेक्स्ट अपडेट दोस्तों, रिस्क और हार्डशिप अलाउंस में बम्पर इंक्रीज़ किया गया है। अब जो है रिस्क एंड हार्डशिप अलाउंस जो है अप टू ट्वेंटी फाइव थाउजेंड तक जो है ग्रांट किया जाएगा और ये डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज में डिपेंड करता है कि किस एरिया में काम कर रहे हैं, कितना ज़्यादा वहाँ पर रिस्क है। तो वहाँ पे जो है चार हज़ार दो सौ से लेके पच्चीस हज़ार तक की जो है सैलरी का जो है इंक्रीज़ होगा इस रिस्क एंड हार्डशिप अलाउंस में। तो ये बेसिकली गवर्नमेंट की तरफ से नोटिफिकेशन आ गया है और इसको जो है इम्प्लीमेंट भी कर दिया गया है। तो रिस्क एंड हार्डशिप अलाउंस जो है अब आपकी सैलरी में काफ़ी इंक्रीज़ होने वाला है इस अलाउंस की वजह से। और ये सभी जो है ये बेसिकली डिफरेंट डिफरेंट जो है सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ हैं उनके लिए एप्लीकेबल होगा। बट ये रिस्क एंड हार्डशिप है, सो जो, जो भी रिस्की काम होगा उसके अकॉर्डिंग जो है ये तय किया जाएगा। इसके अलावा दोस्तों पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट ये है कि तेईस अगस्त को जो पेंशन अदालत है उसमें आप जाके ज़रूर उसमें पार्टिसिपेट कीजिए, जिससे कि आप पेंशन से रिलेटेड जो भी आपके इश्यूज़ हैं उसको जल्दी से जल्दी रेक्टिफाई किया जा सके। इसके अलावा दोस्तों 7thpaycommission से रिलेटेड डीए में गवर्नमेंट की तरफ से जो है एक अच्छी न्यूज़ है कि दशहरे से पहले पहले जो डीए जो है पाँच परसेंट तक जो है इम्प्लीमेंट करने की तैयारी कर रहे हैं और जल्दी जो डीए में जो इंक्रीज़ होगा वो आपको जो है नोटिफिकेशन आ जाएगा। और कोशिश की जा रही है कि जो गवर्नमेंट की तरफ से जो है कि फेस्टिवल सीज़न से पहले पहले जो है इन चीज़ों को जो है प्रॉपरली इम्प्लीमेंट किया जा सके। इसके अलावा दोस्तों कई जगह पे जो है डीए इन 7thpaycommission के अंडर जो है इम्प्लीमेंट भी कर दिया किया जा चुका है। और जैसे महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने ऑलरेडी जो है डीए इंक्रीज़ करने की बात कर, कर दी है, तो वहाँ के जो एम्प्लॉयज़ और पेंशनर्स के लिए इसका बेनिफिट होगा। दोस्तों ये थे आज के कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट। अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.